हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-02 के बारे में बात करेंगे। Exam से कुछ घंटे पहले हमें क्या स्टडी करना चाहिए, किस लेसन को स्टडी करना चाहिए, Exam को लेकर क्या टिप्स एंड ट्रिक्स हो सकता है, इसके बारे में इस वीडियो के अंदर में डिस्कस करेंगे। जैसा कि आप सभी स्टूडेंट जानते हैं, दिसंबर 2023 का Exam स्टार्ट हो चुका है। आज आपका 9 दिसंबर है। अभी से कुछ घंटे बाद आपका MA History MHI-02 का Exam स्टार्ट होने वाला है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले अगर मैं आपके बुक के बारे में बात करूं तो MA History MHI-02 के बुक का नाम है आपके आधुनिक विश्व मॉडर्न वर्ल्ड। इसके अंदर में हम बात करते हैं मॉडर्न वर्ल्ड के कॉन्सेप्ट के बारे में, किस तरह का अवधारणा है मॉडर्न वर्ल्ड को लेकर, किस तरह से लोगों के बीच में अंधकार युग से बाहर कैसे लाया गया लोगों को, ज्ञान उदय की शुरुआत कैसे हुई, पुनः जागरण की शुरुआत कैसे हुई, राज्य का निर्माण कैसे किया, राज्य को चलाने के लिए नौकरशाही व्यवस्था, लोकतांत्रिकरण, राष्ट्रवाद की भावनाओं का बिल्डअप कैसे किया गया, राज्य का विकास हो तो औद्योगिकरण का शुरुआत कैसे हुआ, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पे जनसंख्या परिवर्तन, आधुनिक युद्ध, इन सब के बारे में आपको पढ़ना है। बहुत सारे टॉपिक्स हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इजी टॉपिक है, इजी टू कवर है, आप इजीली कवर कर सकते हो पूरे बुक को। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और कौन-कौन से लेसन को अगर अभी इस समय पढ़कर जाओगे तो आपके अच्छे नंबर बन सकते हैं, इसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो जो आपका पूरा बुक है, पूरे बुक के अंदर में 9 ब्लॉक है। हर एक ब्लॉक के अंदर में 4 से 5 चैप्टर है, 2 चैप्टर है, 3 चैप्टर है, 4 चैप्टर है। टोटल आप देखोगे तो यहाँ पे 32 चैप्टर आपको पूरे बुक में मिलेगा। अब इतना टाइम तो है नहीं आपके पास में कि आप 32 के 32 चैप्टर पढ़ के जा सको, ना मेरे पास है कि मैं करवा सकूं। यहाँ पे हम कुछ सेलेक्टिव चैप्टर्स की बात करते हैं कि ये चैप्टर पढ़ के जाओगे तो इसमें से नंबर बनेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ब्लॉक फर्स्ट से। सबसे पहले अगर आप ब्लॉक फर्स्ट को देखोगे तो ब्लॉक फर्स्ट का नाम है आपके आधुनिक विश्व के बारे में अवधारणाएं। इस ब्लॉक के अंदर में 3 चैप्टर बनकर आता है। 3 चैप्टर क्या है? पहला चैप्टर आपका रहता है पुनः जागरण और व्यक्तिवाद के बारे में, कि पुनः जागरण है क्या, और दूसरा चैप्टर यहाँ पे रहता है ज्ञानोदय के बारे में और ज्ञानोदय की आलोचना तीसरा चैप्टर। ये दो जो टॉपिक है ना, पुनः जागरण और ज्ञानोदय, 101% कंफर्म रहता है कि दोनों में से कोई ना कोई एक टॉपिक आपका Exam में आएगा ही आएगा। बस आपको ये समझना रहेगा कि क्वेश्चन किस तरीके से पूछा जा रहा है, क्वेश्चन का पैटर्न क्या है, ये आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा। पुनः जागरण होता क्या है, जहां पे लोगों के अंदर में जन जागृति आई, अंधकार युग से बाहर आने की शुरुआत हुई, उसको हम पुनर्जागरण के तौर पे देखते हैं। ज्ञान उदय क्या होता है, जहां पे लोगों के अंदर में ना किस तरह से ज्ञानों का उदय हुआ, प्रबोधन का युग किस तरह से शुरुआत हुआ, ठीक है, लोग एक मतलब बुद्धिक बौद्धिक तौर पर बाहर कैसे आने शुरू हुए, ठीक है, किस तरह से लोगों के अंदर में समझ का बिल्डअप हुआ, उसको आप यहाँ पे पढ़ते हो, ठीक है। तो दो टॉपिक रहते हैं इसके अंदर में, इस ब्लॉक के अंदर में आपका पुनर्जागरण और ज्ञानोदय का, दोनों इंपॉर्टेंट है, दोनों में से एक ना एक क्वेश्चन आपका आएगा। अब मैं किसके बेसिस पे बोल रहा हूँ ये भी आपको बताना जरूरी है। तो मैंने जैसे कि The E Nub के ऊपर मैं ऑलरेडी 5 ईयर के लास्ट 5 ईयर के क्वेश्चन पर सॉल्व करवा रखा है, इंडिविजुअली कुछ क्वेश्चन पेपर ऑल सॉल्व करवा रखे हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स करवा रखे हैं।
और मैं खुद भी एक IGNOU का स्टूडेंट रहा हूँ, तो मेरा जो इतना लंबा टाइम रहा IGNOU के अंदर में, तो उसके बेसिस पे मैं बता रहा हूँ आपको कि ये रहेगा। और अगर आप लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर को देखोगे ना, वीडियोस को देखोगे, तो आपको हर एक क्वेश्चन पेपर के अंदर में ना स्टार्टिंग के जो दो क्वेश्चन होंगे उसके अंदर में इसी ब्लॉक के दो क्वेश्चन दिखेंगे, चाहे आपका ज्ञानोदय से हो या पर पुनर्जागरण से हो, ठीक है। तो इन दोनों क्वेश्चन को आपको स्टडी करना है। एक चैप्टर यहाँ पे क्लियर हो जाता है। यहाँ पे अगले ब्लॉक की ओर बढ़ते हैं, जहां पे हम बात करते हैं आधुनिक विश्व के मूलभूत घटक के बारे में। इसके अंदर में भी तीन लेसन आते हैं, तीन है तो तीनों के तीनों पढ़ने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे आप दो लेसन को पढ़ लो, आपका इजी है, ठीक है। दो लेसन आपके रहेंगे। पहला लेसन आ जाएगा राज्य का सिद्धांत। राज्य बना कैसे, आप जिस जगह पे रहते हो, मैं दिल्ली में रहता हूँ तो दिल्ली का किसी ना किसी तरीके से निर्माण हुआ ना, दिल्ली की सीमाएं हैं, सीमाएं जो होती है ना, क्षेत्रीय सीमाएं, उसी को मिलाकर एक राज्य बनता है। तो राज्य का फाउंडेशन, ठीक है, किस तरह से होता है, किस तरह से राज्य को बनाया जाता है, राज्य का सिद्धांत है क्या, आइडियोलॉजी है क्या, कॉन्सेप्ट है क्या, इसके बारे में बात करते हैं। साथ ही साथ हम बात करते हैं कि इसके राज्य को लेकर अलग अलग अवधारणाएं क्या है, मार्क्सवादी अवधारणा क्या है, उदारवादी अवधारणा क्या है, स्वतंत्रतावादी अवधारणा क्या है, ठीक है, तो नव उदारवादी अवधारणा क्या है। तो अलग अलग अवधारणा है, कॉन्सेप्ट है राज्य को लेकर कि इस वाले अवधारणा के अंदर में राज्य को ये बोला गया, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा टाइम निकालकर राज्य के सिद्धांत को देना पड़ेगा। ये वाला क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन रहता है और आता ही आता है Exam के अंदर में। बाकी दो चैप्टर भी हैं इसके अंदर में, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था और सामाजिक संरचना। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था किस तरह से रहा, इसकी आलोचना करनी है, ये चीजें, वो कुछ खास चैप्टर नहीं है, इजी है, उसको छोड़ दो, ठीक है। सामाजिक संरचना, समाज के अंदर में संरचना किस प्रकार की होती है वो भी इजी है, उसको छोड़ दो। यहाँ पे आप राज्य की संरचना के साथ में जा सकते हो। देखो सारे चैप्टर इंपॉर्टेंट है, इजी और टफ जैसा कुछ नहीं है, बट मैं यहाँ पे सिर्फ दो चार चैप्टर के बारे में बात करने वाला हूँ इस पूरे वीडियो के अंदर में कि ये वाला पढ़ के जाओगे तब आपके लिए सही रहेगा, ठीक है, समझ में आता है। अगले ब्लॉक की ओर चलते हैं। अगला ब्लॉक देखोगे ब्लॉक नंबर थर्ड, जहां पे हम बात करते हैं आधुनिक राज्य और राजनीति के बारे में। यहाँ पे टोटल आपके चार चैप्टर आते हैं। चार चैप्टर चैप्टर आएगा कौन कौन से, तो नौकरशाही, लोकतांत्रिकरण के राजनीति के बारे में, और साथ ही साथ आपको देखने के लिए मिलेगा आधुनिक राज्य और कल्याण के बारे में और राष्ट्रवाद के बारे में। इसमें से ना तीन चैप्टर आपके इंपॉर्टेंट है। नौकरशाहीकरण, भैया नौकरशाहीकरण की शुरुआत कैसे हुई, नौकरशाहीकरण है क्या, नौकरशाहीकरण और ट्रेड यूनियन व्यापार संघ के अंदर में नौकरशाहीकरण का क्या महत्व है, साथ ही साथ ब्रिटेन के अंदर में नौकरशाहीकरण, फ्रांस के अंदर में नौकरशाहीकरण और रूस के अंदर में नौकरशाहीकरण। इस तरह से टोटल छह क्वेश्चन इस पूरे चैप्टर के अंदर में बनते हैं। छह में से एक क्वेश्चन आपका बनकर आ सकता है। पर सबसे मेन चीज क्या है ना, आपको कॉन्सेप्ट को समझना है। अगर आप कॉन्सेप्ट को समझ गए तो बाकी आप खुद ही एक्सप्लेन कर सकते हो। MA History के स्टूडेंट हो, ठीक है, आप इजिली एक्सप्लेन कर सकते हो। तो नौकरशाहीकरण होता क्या है, ब्यूरोक्रेट सिस्टम, किसी को किसी भी देश को चलाने के लिए ना ब्यूरोक्रेट सिस्टम बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो ब्यूरोक्रेट सिस्टम को आपको समझना पड़ेगा। यहाँ पे अगला टॉपिक आपका आता है लोकतांत्रिक राजनीति के बारे में। देखो देश के अंदर में ना लोकतंत्र की व्यवस्था बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपके देश के अंदर में लोकतंत्र है तो आप किसी को भी कुछ भी बोल सकते हो, ठीक है। तानाशाह व्यवस्था होता, चीन की तरह होता तो आप कुछ भी नहीं बोल सकते थे, कोई भी सोशल मीडिया पे आप कुछ भी नहीं डाल सकते थे। आज देखो तो कोई भी किसी के बारे में कुछ भी लिख देता है। तो यहाँ पे लोकतांत्रिक राजनीतिकरण किस प्रकार का, इसके अंदर में किस तरह से लोगों को लेकर, राज्य को लेकर किया जाता है, राज्य के अंदर में लोकतांत्रिक व्यवस्था किस तरह से रेगुलेट होती है, वो रहते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे इसको भी देख सकते हो।
यहाँ पे लास्ट आपका अगर मैं चैप्टर सजेस्ट करूँ तो राष्ट्रवाद को लेकर ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर रहेगा इस पूरे यूनिट का, ठीक है। इस वाले चैप्टर को थोड़ा सा विशेष ध्यान देना पड़ेगा आपको। राष्ट्र होता क्या है और राष्ट्र राष्ट्रवाद होता क्या है, ये क्वेश्चन बनकर आता है। देखो राष्ट्र क्या होता है, जिस जगह पे रहते हो, जिसकी जो सीमाएं हैं उससे मिलकर एक राष्ट्र बनता है। भारत की सीमा देखोगे तो बगल में पाकिस्तान है, ऊपर में चीन है, इधर बांग्लादेश है, म्यांमार है, तो इनसे मिलकर हमारी भारत की सीमाएं बनती हैं, ठीक है। तो ये पूरा भारत है। दिल्ली की एक सीमाएं क्या है, तो भैया हरियाणा, पंजाब, इस तरह हरियाणा हो गया आपका, यूपी हो गया, इससे मिलकर आपका ना दिल्ली बनता है, ठीक है। तो इस तरह से जो सीमाएं होती है ना, क्षेत्रीय सीमाएं, जो आपका क्षेत्र है उसको लेकर जो भावनाएं होती है ना आपके मन में कि अगर किसी ने इसके लिए बोला तो भैया ईंट से ईंट बजा देंगे, जो इस तरह की भावना होती है ना उसे हम राष्ट्रवाद कहते हैं। इसराइल हमास का युद्ध हो रहा है, इसराइल के नागरिक हैं, अपने इसराइल के लिए कुछ सुनना नहीं चाहते, ठीक है, और वो अपने युद्ध में जाकर पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो जो इस तरह की फीलिंग है ना उसी को हम यहाँ पे राष्ट्रवाद के तौर पे डिफाइन करते हैं, ठीक है। तो राष्ट्र और राष्ट्रवाद होता क्या है, ये क्वेश्चन इसके अंदर में बनकर आता है, इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो इस पूरे यूनिट के अंदर में अगर आप देखोगे तो नौकरशाही को पढ़ लो, राष्ट्रवाद को पढ़ लो, इनफ रहेगा। बाकी अगर टाइम है तो इनको भी पढ़ सकते हो। जन कल्याण होता क्या है, यहाँ पे क्वेश्चन ये भी बनकर आ जाता है, राज्य जन कल्याण राज्य की अवधारणा दीजिए। जन कल्याण राज्य होता क्या है, तो ऐसा राज्य व्यवस्था जहां पे देश के आखिरी नागरिक, ठीक है, राज्य के आखिरी नागरिक तक भी उसकी योजनाएं पहुंचे, सुविधाएं पहुंचे और उस कल्याण के लिए, राज्य के कल्याण के लिए, लोगों के कल्याण के लिए कार्य करे। कल्याण मतलब क्या होता है, भलाई का कार्य करना, ठीक है। जैसे आज यहाँ पे मोदी जी के द्वारा जो बीजेपी गवर्नमेंट है सेंट्रल में, कोरोना वायरस के टाइम के बाद, ठीक है, फैसला लिया गया कि हम अनाज बांटेंगे, ठीक है। अब देखो जो व्यक्ति ना जो बहुत आर्थिक रूप से संपन्न है तो उसको तो इसका मतलब नहीं पता चलता कि यार आर्थिक अनाज बांटा जा रहा है, ठीक है, मतलब जो राशन मिलता है फ्री में मिल रहा है काफी समय से, और अभी तो बढ़ा दिया गया उसको टाइम भी, ठीक है, तो उसको नहीं समझ में आएगा जो आर्थिक रूप से संपन्न की क्या वैल्यू है। बट कई सारे लोगों को मैंने देखा है कि जो आर्थिक रूप से संपन्न नहीं थे, साक्ष्य मतलब उतने ज्यादा नहीं थे कि यार उसको कुछ हो सके, तो पर उस व्यक्ति को जब मिल रहा है ना तो वो बहुत ज्यादा खुश होता है कि हाँ। बट एक विडंबना यहाँ पे ये भी है कि जो एक्चुअल जिसको जरूरत है ना उस तक कभी भी कोई भी योजना पहुंच ही नहीं पाती है, ठीक है। भले ही आप कितना भी कल्याणकारी राज्य योजना बना लो, कल्याणकारी योजना बना लो, बट जिस व्यक्ति को जरूरत है, जो नीडी पर्सन है ना, उस तक पहुंचती नहीं है योजना, ठीक है। तो यहाँ पे एक विडंबना भी हमारे भारत की या फिर पूरे विश्व की देखने के लिए मिल जाएगी आपको। समझ में आता है ये यूनिट। यहाँ पे नौकरशाही और लोक राष्ट्रवाद को पढ़ना है। अगले यूनिट की ओर बढ़े तो यहाँ पे पूंजीवाद और औद्योगिकरण का आता है। इसके अंदर में भी ना चार चैप्टर आते हैं आपके, कुछ खास नहीं है, बट अगर नॉर्मली पढ़ोगे इसके अंदर में तो मैं आपको थोड़ा सा रफली बता देता हूँ। वाणिज्यिक पूंजीवाद होता क्या है ये आपको पढ़ने के लिए मिलेगा। पूंजीवाद औद्योगिकरण होता है क्या है ये पढ़ने के लिए मिलेगा। समाजवादी औद्योगिकरण और अल्प विकास। देखो अल्प विकास, वर्ल्ड बैंक ने कोई पैमाना तय किया कि अगर कोई भी देश इस पैमाने के अंतर्गत है तो वो विकसित देश है, ठीक है, वो विकासशील देश है। पर अगर इस पैमाने को कोई फुलफिल नहीं करता है तो वो अल्प विकसित देश के अंदर में आएगा।
क्या पैमाना है? तो साक्षरता दर, पढ़े लिखों का दर ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है, स्वास्थ्य के मामले में ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है, और लोगों के अंदर मतलब किस तरह से की मेंटेलिटी है, क्या चीज़ें बिल्डअप चल रहा है, ठीक है, लोगों की सोसाइटी किस प्रकार की है, रहन सहन किस प्रकार का, आर्थिक व्यवस्था किस प्रकार की है, शिक्षा दर किस प्रकार का है, तो इन सब चीज़ों को लेकर ना एक पैमाना तय किया गया, ठीक है, जिसके आधार पर वो वर्ल्ड बैंक तय करता है कि ये अल्प विकसित देश है, अल्प विकास देश है, क्या चीज़ें कैसे वो यहाँ पे तय किया जाता है। समाजवादी औद्योगिकरण जहाँ पे समाज के हर वर्ग को लेकर एक इंडस्ट्रियलाइजेशन शुरुआत हुआ, पूंजीवादी औद्योगिकरण जहाँ पे कैपिटलिज्म के आधार पर इंडस्ट्रियलाइजेशन सुधार हुआ, कमर्शियल यहाँ पे आप देखोगे वाणिज्यिक पूंजीवाद के अंदर में जहाँ पे किस तरह से पूंजीवाद का विस्तार हुआ इसको आपको समझने के लिए मिल जाता है। तो चार चैप्टर क्वेश्चन यहाँ पे बनकर आए तो अल्प विकास वाले चैप्टर से बनकर आ सकता है, समाजवादी से आ सकता है। तो यहाँ पे थोड़ा थोड़ा टाइम देकर आप सिर्फ कॉन्सेप्ट को समझ लोगे ना कि मतलब क्या है इनका, किस तरह का क्वेश्चन बनता है, तो आप आपके लिए ईजी हो जाएगा। बट कुछ खास चैप्टर रहता नहीं है, बट यहाँ पे फिर भी एक बार के लिए कॉन्सेप्ट यहाँ पे लेके चल सकते हो, ठीक है। ऊपर का जो मैंने तीन ब्लॉक बताया ना, तीन वो यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहते हैं। खंड पांच आ जाता है आपका ब्लॉक फाइव, जहां पे हम बात करते हैं यूरोप के विस्तार के बारे में। चैप्टर कुछ खास नहीं है यूरोप के विस्तार के, अगर आप देखोगे तो लास्ट के तीन टॉपिक आपके इंपॉर्टेंट रहते हैं। टोटल पांच चैप्टर आते हैं इसके अंदर में, तीन टॉपिक लास्ट के इंपॉर्टेंट है। साम्राज्यवाद क्या होता है, उपनिवेशवाद क्या होता है, विउपनिवेशीकरण क्या होता है। देखो जब हम सीमाओं का विस्तार करते हैं ना, जो क्षेत्रीय सीमाएं होती हैं, जमीनी स्तर की जो सीमाएं होती है उसका विस्तार करते हैं तो उसे हम साम्राज्यवाद कहते हैं। उपनिवेशवाद क्या होता है कि किसी देश की सीमा का विस्तार करने की जरूरत नहीं है, हम उसके ऊपर बस अपना अधिकार कर लेते हैं, अपना आधिपत्य कायम कर लेते हैं, तो उसको हम उपनिवेशवाद कहते हैं। ब्रिटेन ने हमारे ऊपर अपना उपनिवेशवाद कायम किया, हमारे ऊपर उप, उप मतलब होता है ऊपर, निवेश मतलब ये नहीं इन्वेस्टर नहीं करना, इन्वेस्टमेंट नहीं करना, निवेश मतलब होता है अधिकार करना, ठीक है। तो यहाँ पे किसी के ऊपर में अपना अधिकार जमाना तो उसको हम उपनिवेशवाद कहते हैं। विउपनिवेशीकरण मतलब ये इंपॉर्टेंट चैप्टर है, यहाँ पे क्वेश्चन बनकर ये आता है कि राष्ट्रवाद के अंदर में विउपनिवेशीकरण को समझाइए, राष्ट्रवाद का क्या कॉन्सेप्ट था विउपनिवेशन को लेकर ये बताइए। विउपनिवेशीकरण यहाँ पे उपनिवेशवाद का अपोजिट है विउपनिवेशीकरण। उपनिवेशवाद मतलब किसी के ऊपर अधिकार करना, विउपनिवेशीकरण मतलब किसी को अधिकार से हटाने के लिए कि भैया हटाइए अब इधर से, अब छोड़ो मुझे आजाद कर, तो कुछ इस तरह से विउपनिवेशीकरण का आइडियोलॉजी यहाँ पे चलता है, ठीक है, समझ में आता है। तो विउपनिवेशीकरण है क्या, किस तरह से ये बिल्डअप हुआ, किस तरह से चला, किस तरह से आगे बढ़ा, इसको आप यहाँ पे बताओगे, ठीक है। वी राष्ट्रवाद के कॉन्सेप्ट के अंदर में तीनों समझ में आता है। ऊपर का विजय अधिकरण, प्रवसन, आवासन, ये कुछ खास है नहीं इसके अंदर में। एक प्रवसन वाले में क्वेश्चन ये बनकर आ जाता है कई बार कि यूरोप के अंदर में ना जो विस्थापन हुआ वो किस तरह से हुआ, उसका क्या इंपैक्ट रहा मध्यकाल के अंदर में, यूरोप के अंदर में किस तरह से विस्थापन हुआ, कुछ इस तरह से क्वेश्चन बनकर आता है, बट वो कुछ खास रहता नहीं है। बाकी के तीन चैप्टर आप पढ़कर चलोगे, साम्राज्यवाद, उपनिवेशवाद और विउपनिवेशीकरण, ये इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। आगे हम बढ़े तो आगे आपका आ जाता है अंतर्राष्ट्रीय संबंध को लेकर, खास है नहीं कुछ इसके अंदर में, तीन लेसन आते हैं। राष्ट्र राज्य व्यवस्था को लेकर, बीसवीं सदी के अंदर में जो प्रतिद्वंदिता है, प्रतिबंधता है उसको लेकर आता है, कंपटीशन के दौर को लेकर, और एक ध्रुवीय विश्व की जो विरोधी धाराएं हैं उसको लेकर। सबसे पहले अगर मैं बात करूं एक ध्रुवीय विश्व की, तो देखो तीन तरह के कॉन्सेप्ट होते हैं, एक ध्रुवीय विश्व, बहु दो ध्रुवीय विश्व और बहुध्रुवीय विश्व।
अगर आप एक ध्रुवीय के कॉन्सेप्ट की बात करो जहां पे पावर ऑफ सोर्स सिर्फ एक पर्सन के पास में हो, एक देश के पास में हो, तो उसको हम एक ध्रुवीय कहते हैं। दो ध्रुवीय की बात करो तो जहां पावर ऑफ सेंटर जो है ना दो देशों के पास में हो तो उसको हम दो ध्रुवीय कहते हैं। अगर आपका पावर ऑफ सोर्स एक से ज्यादा है, दो से ज्यादा है, तो उसको हम बहुध्रुवीय तौर पर कहते हैं। जो आज का विश्व है ना वो बहुध्रुवीय के अंदर में आता है, जहां पे पाके देखो, जहां पे देखोगे तो अमेरिका भी पावर ऑफ सोर्स है, चीन भी पावर ऑफ सोर्स है और रूस भी पावर ऑफ सोर्स है, तो यहाँ पे बहुध्रुवीय के अंदर में आता है। और अपकमिंग टाइम के अंदर में देखोगे तो इंडिया भी आपका पावर ऑफ सोर्स बनने वाला है, ठीक है। इस तरीके से एक ध्रुवीय सोर्स के तौर पर उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद का जो दौर रहा जहां पे अमेरिका अमेरिका सिर्फ था, तो वो एक ध्रुवीय विश्व के तौर पे जाना जाता है। अगर आप दो ध्रुवीय विश्व का एग्जांपल देखोगे तो शीत युद्ध का टाइम पीरियड रहा सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद का, तो वो दो ध्रुवीय विश्व के तौर पे जाना जाता है। तो ये वाला थोड़ा सा एक रहता है क्वेश्चन, इसको देख सकते हो। यहाँ पे बीसवीं सदी के अंदर में राजनीतिक प्रतिद्वंदिता किस प्रकार की रही, अवॉइडेड कोई खास है नहीं, ठीक है। राष्ट्र राज्य व्यवस्था क्या है वो भी कुछ खास है नहीं। देखो टोटल तो आपके Exam में दस ही क्वेश्चन आना है ना, तो दस क्वेश्चन के हिसाब से करना है, करना तो पांच ही क्वेश्चन सॉल्व है, तो उसके हिसाब से जितना बता रहा हूँ मैं उतना इनफ रहेगा, आप उन चैप्टर को कर लो इनफ रहेगा। बट सजेशन ये रहेगा, देखो मेरा ये मानना है ना कि ज्यादा पढ़कर जाने वाला अच्छा नंबर नहीं लाता, ठीक है। आप कम पढ़ो बट अच्छे से पढ़ो। आपने पूरी बुक को रिवाइज कर लिया, पूरे बुक को पढ़ लिया, उससे अच्छे नंबर बने ये पॉसिबिलिटी नहीं है। आपने कम पढ़ा है बट उसको इतने अच्छे तरीके से पढ़ रखा है कि अगर वो क्वेश्चन आ रहा है ना तो आप अच्छे तरीके से सॉल्व कर रहे हो, तो आपके अच्छे नंबर डेफिनेटली बनेंगे। तो मैं रिक्वेस्ट यही करूंगा कि आप कम पढ़ो बट अच्छे से पढ़ो, ठीक है। और साथ ही साथ मैं रिक्वेस्ट यहाँ पे ये भी करूंगा कि आप देखो यहाँ पे अब जो टाइम बचा हुआ है ना घंटे दो घंटे का, उसके अंदर मैं ये करो कि आप ना क्वेश्चन पेपर का रिवाइज करना स्टार्ट करो। तो The E Nub के प्लेलिस्ट में जाओ, वहाँ पे ऑलरेडी मैंने फाइव ईयर के क्वेश्चन पर अपलोड कर रखे हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स अपलोड कर रखे हैं, आ, कुछ और इंडिविजुअल क्वेश्चन पेपर अपलोड कर रखे हैं, इंपॉर्टेंट लेसन अपलोड कर रखे हैं, तो उनको देखना स्टार्ट कर दो, ठीक है। थोड़ा थोड़ा देखोगे, क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट को समझोगे कि किस तरह से किस चैप्टर से क्या क्वेश्चन पूछा जा रहा है, उसके अंदर में क्या आंसर लिखना है, तो आपको ईजिली समझ में आएगा। और ये जो वीडियो अभी देख रहे हो ना आप, ये मैं दूसरी बार रिकॉर्ड कर रहा हूँ। पहली बार जो मैंने रिकॉर्ड किया था बाय मिस्टेक शायद कुछ प्रॉब्लम हुआ हमारे आवाज़ के अंदर में, आवाज़ वहाँ पे रिकॉर्ड नहीं हो पाया, ठीक है, पूरा मेहनत वेस्ट गया। तो दोबारा हम रिपोर्ट रिकॉर्ड कर रहे हैं। जस्ट जैसे ही मैसेज आना शुरू हुआ, कमेंट आना शुरू हुआ कि सर आवाज़ नहीं आ रहा, आवाज़ नहीं आ रहा, तो दोबारा हम यहाँ पे डाल रहे हैं। तो स्टार्ट करते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। बस रिक्वेस्ट यही रहेगा कि आप हमारी जो वर्क है उसकी वैल्यू को समझोगे और अपना रिस्पॉन्स भी दोगे, हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करोगे और दोस्तों तक पहुंचाओगे, जिससे वो भी स्टडी कर सके और अच्छे नंबर ला सके। अगला जो ब्लॉक आता है आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट ब्लॉक है, यहाँ पे क्रांतियों के बारे में हम बात करते हैं। देखो यहाँ पे टोटल चार चैप्टर आते हैं, फ्रांस की क्रांति, रूस की क्रांति, मुद्रण और सूचना और संचार चिकित्सा के बारे में, चार चैप्टर। फ्रांस की क्रांति जहां से लोगों को समझ में आया कि व्हाट इज राइट, राइट मतलब नहीं सही क्या है, व्हाट इज राइट मतलब अधिकार क्या है, उसको उसके बारे में समझ।
किस तरह से लोगों ने अधिकारों की मांग करी, मतदान की मांग करी, वोटिंग राइट्स की मांग करी, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रांस के अंदर में किस तरह से राजनीतिक क्रांति हुई वो आपको बताना है, ठीक है। यहाँ पर रूस की क्रांति जिसको कई सारे नामों से जाना जाता है, आपको मैंने ऑलरेडी वीडियोस में बता रखा है, तो वो थोड़ा सा याद रखना, क्योंकि कई बार क्या होता है ना, सिंपल से आप पढ़ के जाते हो रूस की क्रांति क्या है और पूछ लिया जाता है बोल्शेविक क्रांति क्या है। बोल्शेविक क्रांति पढ़ के गए तो पूछ लिया जाता है कि लाल क्रांति क्या है। तो कई सारे नाम है यहाँ पे, ठीक है, तो उसको पढ़कर जाना। रूस की क्रांति क्या थी भैया? तो 1917 के अंदर में रूस के अंदर में साम्यवाद की क्रांति हुई, जिसको मजदूर और किसानों की क्रांति के तौर पर भी जाना जाता है, ठीक है, जहां पे मजदूर और किसानों का क्या हक है, क्या राइट है, उसको लेकर बात किया गया, ठीक है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चैप्टर रहता है और इसका इंपैक्ट भी भारत में पड़ता है। एक क्वेश्चन इसका ये आता है, आ, मतलब बौद्धिक तौर पे क्वेश्चन ये बनकर आता है कि रूस की क्रांति रूस में ही क्यों हुई, ठीक है, भारत में क्यों नहीं शुरुआत हुई। जैसे साम्यवाद की क्रांति जो थी, समाजवाद की क्रांति जो थी, वो रूस के अंदर में ही क्यों हुआ, भारत के अंदर में क्यों नहीं हुआ, किस तरह की ऐसी सर्कमस्टेंसेस बना, किस तरह की ऐसी परिस्थिति बनी जिसके कारण से रूस के अंदर में ही रूस की क्रांति हुई, ठीक है। ये भी क्वेश्चन रहता है, पीछे कई बार आया तो समझ में नहीं आता, कई बार समझ में नहीं आता कि क्या लिखना है। और सबसे मेन चीज़ क्या है ना, आप MA History के स्टूडेंट हो, थोड़ा सा आपको अपना लेवल भी बिल्डअप करना पड़ेगा कि आप अपने आधार पर अपने क्वेश्चन का आंसर दे सको। हर बार डिपेंड नहीं रहो किसी के ऊपर में कि यार इसने जो बताया वही लिखना है या जो बुक में देखा है वही लिखना है। एक अपनी आइडियोलॉजी भी यूज करनी होती है, उसको भी आपको यहाँ पे दिखाना होता है, क्योंकि एमए का मतलब ये मास्टर ऑफ हिस्ट्री, ठीक है। जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे ना तो आपका खुद का एक आइडियोलॉजी बिल्डअप होना चाहिए। अगला चैप्टर इंपॉर्टेंट है ज्ञान क्रांति के बारे में। देखो आज के समय में सबसे बड़ा हथियार है ज्ञान, ठीक है। मुद्रा प्रसारण किस तरह से शुरू हुआ, प्रकाशन, पब्लिकेशन। आज के समय में बुक यूज करते हो, आज हम लैपटॉप यूज कर रहे हैं, ठीक है, बुक बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले मैसेज को पहुंचाने के लिए याद रखा जाता था, स्टोरी फॉर्मेशन में बनाया जाता था, पर समय के साथ में जैसे जैसे पब्लिकेशन का दौर शुरू हुआ तो किताबें आने लगी, इन्फॉर्मेशन को गैदरिंग करना ईजी हो गया और लंबे समय तक हम इकट्ठा कर सकते थे। अब नया दौर शुरू हो गया, डिजिटल दौर शुरू हो गया, जिसके अंदर में यूट्यूब पे, फेसबुक पे किसी जगह पे पोस्ट डाल के रख दो, लंबे समय तक सेव पड़ा हुआ है। तो किस प्रकार का क्रांति का दौर रहा, क्या इंपैक्ट रहा, ये आप बताओगे। तकनीकी क्रांति क्या है, चिकित्सा संचार क्रांति किस प्रकार से, ये बताओगे। तो इंपॉर्टेंट लेसन रहेगा, चारों टॉपिक को आपको एक एक करके पढ़ना होगा, जिससे अच्छे नंबर आपके बनेंगे बनेंगे, ठीक है। लास्ट यहाँ पे अगर मैं देखूँ दो यूनिट बचेंगे आपके, हिंसा और दमन, कुछ खास नहीं है बट इसके अंदर में तीन चैप्टर आते हैं। आधुनिक युद्ध क्या है, आधुनिक युद्ध जिसमें जैसे कोरोना वायरस हुआ, ये भी एक आधुनिक युद्ध का, युद्ध का पार्ट है। चीन ने, चीन से कोरोना वायरस फैला, ठीक है, और पूरे विश्व के अंदर में फैला। एक ऐसा दौर आ गया, अगर कोरोना वायरस नहीं आया होता ना भारत के अंदर में या पूरे विश्व के अंदर में, तो शायद भारत आज कहीं ज़्यादा होता। जो हम फोर ट्रिलियन के आसपास पहुंचे हुए ना हमारी इकोनॉमी, शायद आई होप सो, मैं उम्मीद करता हूं कि मुझे लगता है कि आज हम शायद ना सिक्स या सेवन ट्रिलियन के आसपास में हमारी इकोनॉमी होती, ठीक है, शायद डायरेक्ट डबल।
अगर कोरोना वायरस नहीं होता तो, ठीक है। और ऐसा नहीं है सिर्फ भारत का ही, बाकी विश्व के भी हालात अलग होते हैं अगर कोरोना वायरस नहीं होता तो, ठीक है। संपूर्ण युद्ध क्या है, जिसमें टोटली वॉर किया जाए, ठीक है, पूरी तरीके से भिड़ जाए, सारे बम बारूद असला को लेकर आ गए, लड़ गए, उसको संपूर्ण युद्ध कहते हैं। गैर राजकीय हिंसा क्या होता है, जिसके अंदर में राज्य का कोई डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट नहीं देखा जाता है। जितने भी आपने सुना होगा वर्ड कि नक्सलवाद है, माओवाद है, उग्रवाद है, ठीक है, तो इन सब चीजों के अंदर में यहाँ पे गैर राजकीय हिंसा के अंदर में इसको काउंट किया जाता है, ठीक है। इस तरह से इसको हम यहाँ पे बोलते हैं। आधुनिक युद्ध के अंदर में देखोगे तो जैसे किसी के ऊपर साइबर अटैक होता है, साइबर क्राइम किया जाता है, ये सारे आधुनिक युद्ध के पार्ट हैं, ठीक है। मानसिक तौर पे जो युद्ध लड़ा जाता है ना, यहाँ पे कोई फील्ड वॉर की जरूरत नहीं है, यहाँ पे कोई वॉर स्थल की जरूरत नहीं है कि जहाँ पे लोग आमने सामने बंदूक लेके खड़े, उसकी जरूरत नहीं है। आधुनिक तौर पे जो लड़ा जा रहा है ना, उसको हम कहते हैं। किसी के ऊपर दबाव बनाया जाता है, जैसे कि एग्जाम्पल मैं यहाँ पे दूँ तो रूस और यूक्रेन का वॉर चल रहा है, ठीक है, उसमें क्या किया, रूस को आइसोलेट करने आइसोलेट करने के लिए उसके जितने भी ना सोर्स ऑफ लिंक थे उसको काट दिया गया, हर देशों के साथ में काटने की कोशिश की, काट दिया गया कि उससे कोई पेट्रोल नहीं खरीदेगा, उससे कोई कुछ नहीं खरीदेगा, उसको कोई कुछ बेचेगा नहीं, ठीक है, कितने भी जो बैंक ट्रांजेक्शन है वो नहीं होगा, जितनी भी बड़ी कंपनियां वो सारी बाहर आ जाओ, ठीक है। तो इस तरीके से उसको आइसोलेट किया गया जिससे वो पूरी तरह से कट जाए। ये आधुनिक युद्ध के पैतरे हैं, ठीक है। तो ये चीजें होती हैं। गैर राजकीय हिंसा मैंने बता दिया, माओवाद, नक्सलवाद, जो उग्रवाद है, ये सारे जो होते हैं ना इस तरह से जो राज्य का पार्ट तो है पर राज्य के खिलाफ वहां पे कर रहे होते हैं हिंसा, तो उसको हम गैर राजकीय हिंसा बोलते हैं, ठीक है, समझ में आता है। अगला चैप्टर आपको जो आपका ब्लॉक आता है विकास की दुविधा, इसके अंदर में तीन चैप्टर बनते हैं, जनसंख्या की, परिस्थितिकी और उपभोक्तावाद। इंपॉर्टेंट सिर्फ जनसंख्या वाला रहेगा तो जनसंख्या वाला पढ़ लेना कि किस तरह से क्या जनसंख्या का इंपैक्ट रहता है, कैसे परिवर्तन हुआ। जनसंख्या बढ़ने और घटने का मेन रीजन रहता है आपका देश के अंदर में सुविधाएं क्या हैं। अगर आपके देश में उत्पादन अच्छा हो रहा है, ठीक है, तो जनसंख्या बढ़ेगा आपका। उत्पादन अच्छा कैसे होगा, जब आपका तकनीकी तौर पर विकसित होगा। तकनीक कैसे विकसित होगा, जब आपका विज्ञान विकसित होगा, ठीक है। विज्ञान का विकसित होगा जब आपका आर्थिक व्यवस्था विकसित होगी। तो सारे एक दूसरे से इंटरलिंक है। स्वास्थ्य सुविधाएं अगर आपके देश की अच्छी हैं तो आपका जो जनसंख्या वो बढ़ेगा, ठीक है। अगर स्वास्थ्य सुविधा अच्छी नहीं है तो आपका मृत्यु दर बढ़ जाएगा, ठीक है, प्रजनन दर कम हो जाएगा। हेल्थ सिस्टम अच्छा नहीं है तो प्रजनन दर भी कम होगा। तो किस तरीके से क्या जनसंख्या की इंपैक्ट करता है, जनसंख्या किस तरह से इंपैक्ट हुआ, किस तरह से परिवर्तन हुआ विश्व के अंदर में, वो आपको बताना है। लास्ट में अगर मैं रिवाइज करूँ पूरे बुक को, तो पूरे बुक के अंदर में अगर हम पहले यूनिट से स्टार्ट करें तो पहले यूनिट में दो क्वेश्चन आएंगे आपके, पुनर्जागरण, ज्ञानोदय, दोनों में से इंपॉर्टेंट एक आता है, इसको लेके चलो। सेकंड चैप्टर राज्य का सिद्धांत क्या है, ये इंपॉर्टेंट रहेगा, इसको लेके चल सकते हो। थर्ड ब्लॉक के अंदर में आप जाओगे तो नौकरशाहीकरण हो गया, लोकतांत्रिकरण हो गया, जनकल्याण हो गया और राष्ट्रवाद हो गया। चारों में से अगर दो पढ़ना चाहो तो नौकरशाहीकरण और राष्ट्रवाद को पढ़ के चल सकते हो, इंपॉर्टेंट रहता है। जन कल्याण का कॉन्सेप्ट ईजी है कि राज्य के कल्याण के लिए काम करना, वो आप इजिली कर सकते हो।
आगे बढ़ोगे पूंजीवाद औद्योगिकरण के अंदर में तो पूंजोगी पूंजीवाद औद्योगिकरण के अंदर में टोटल चार चैप्टर आते हैं। अल्प विकास जो अधूरा रह जाता है विकास, जो वर्ल्ड बैंक ने एक पैमाना तय किया उसके अंतर्गत नहीं है तो उसको अल्प विकास बोलते हैं। समाजवादी औद्योगिकरण जिसमें समाज के हर वर्ग को टारगेट करके एक इंडस्ट्रियलाइजेशन किया जाता है तो समाजवादी औद्योगिकरण। पूंजीवाद औद्योगिकरण क्या है, वाणिज्यिक पूंजीवाद क्या है, वो आप यहाँ पे बता सकते हो। अगला चैप्टर यूरोप का विस्तार, इसके अंदर में कुछ खास है नहीं, पर यहाँ पे तीन चैप्टर आ जाते हैं आपके, जिसमें साम्राज्यवाद, उपनिवेशवाद, विउपनिवेशीकरण आता है। विउपनिवेशीकरण वाला चैप्टर इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके अंदर में राष्ट्रवाद को लेकर पूछा जाता है क्वेश्चन कि राष्ट्रवाद ने किस तरह से विउपनिवेशीकरण किया, ठीक है, विउपनिवेशीकरण का किस तरह से कॉन्सेप्ट को बिल्डअप किया, तो ये आप बता सकते हो। उपनिवेशवाद क्या होता है, किसी के ऊपर अपना अधिकार जमाना। साम्राज्यवाद क्या होता है, अपनी सीमा का विस्तार करना, ये आप बता सकते हो। तो अगर अगले चैप्टर की ओर बढ़े, अंतर्राष्ट्रीय संबंध कुछ खास है नहीं इसके अंदर में, पर एक क्वेश्चन यहाँ पे बनना चाहे तो बन सकता है। एक ध्रुवीय, दो ध्रुवीय, बहुध्रुवीय को लेकर आ सकता है। एक ध्रुवीय विश्व के अंदर में क्या विरोधी धाराएं हैं, किस तरह से बहती हैं और किस तरह से जो इतिहासकार या राजनीतिक विशेषज्ञ हैं वो एक ध्रुव को सपोर्ट करते हैं। उनका ये भी मानना होता है कि एक ध्रुव के अंदर में जो युद्ध जैसी स्थिति होती है वो बहुत कम बनती है, इसी कारण से वो एक ध्रुव को सपोर्ट करते हैं। आगे बढ़ोगे, सातवां ब्लॉक जो आपका आता है क्रांतिकारी चैप्टर के अंदर में, यहाँ पे टोटल चार चैप्टर आते हैं, चारों चैप्टर इंपॉर्टेंट है। पहला आपका आ जाता है फ्रांस की क्रांति, जहाँ पे अधिकारों की मांग की गई। रूस की क्रांति, जहाँ पे किसान और मजदूरों की क्रांति हुई। तीसरा आपका आता है सूचना और प्रसारण की क्रांति, जहाँ पे किस तरह से लोगों के अंदर में बदलाव हुआ, किस तरह से हम सूचना और प्रसारण को एक समय से दूसरे समय में पहुंचा सकते थे, समय के लंबे समय तक उसको स्टोर कर सकते थे। सूचना और प्रसारण की क्रांति इंपॉर्टेंट थी। आपका आखिरी चैप्टर आता है तकनीकी क्रांति, जहाँ तकनीकी क्रांति के कारण से संचार के फील्ड के अंदर में यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन देखने के लिए मिलता है, ठीक है, इंप्रूवमेंट देखने के लिए मिलता है, और चिकित्सा के क्षेत्र के अंदर में भी तकनीकी क्रांति के इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो ये आप यहाँ पे बता सकते हो। हिंसा और दमन, यहाँ पे तीन तरह की हिंसा होती है। आधुनिक युद्ध के अंदर में देखोगे जो मॉडर्न युद्ध के तरीके हैं, साइबर क्राइम हो गया, वायरस फैला देना, ये सारे हो गए। संपूर्ण युद्ध के अंदर में आप देखोगे तो पूरी तरीके से बम बारूद असला लेकर पहुंच जाओ तो उसको संपूर्ण युद्ध हुआ। गैर राजकीय हिंसा, जो उग्रवादी, माओवादी, नक्सलवादी होते हैं उसको गैर राज्य हिंसा कहते हैं। राज्य के अंदर में रहकर राज्य के खिलाफ जो बोल रहे होते हैं उसको गैर राजकीय हिंसा के अंदर में रखते हैं। लास्ट का चैप्टर जनसंख्या का रहता है कि यहाँ पे जनसंख्या को लेकर पढ़ सकते हो। टोटल बत्तीस चैप्टर हैं, बट यहाँ पे टोटल छह से सात चैप्टर अगर आप पढ़कर जा रहे हो तो एक अच्छे नंबर बन सकते हैं। But end of the video में यही बोलूंगा कि ज़्यादा पढ़ने वाला के अच्छे नंबर नहीं आते, आप कम पढ़ो पर अच्छे से पढ़ के जाओ, रिवाइज करके जाओ, उससे अच्छे नंबर बन सकते हैं। और जो कम समय बचा हुआ है ना, उसमें आप लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियो जरूर देखो, क्वेश्चन पेपर की वीडियो जरूर देखो, जिससे आपको क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट समझ में आए, क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है ये समझ में आए। अगर आपको ये समझ में आ गया तब आपके अच्छे नंबर बनेंगे ही बनेंगे, नो वहाँ पे कोई डाउट का सवाल ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे वीडियो एंड करते हैं। अगर आपके माइंड में कोई क्वेश्चन हो, कोई डाउट हो तो क्वेश्चन को रेज कर सकते हो। और रिक्वेस्ट ये रहेगा कि आप हमारे मेहनत को समझें, हमारे वैल्यू वीडियो का जो वैल्यू है उसको समझें और अपने दोस्तों तक पहुंचाएं। अगर आपको वैल्यू हमारी वीडियो वैल्यूबल लगती है तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। जो भी आप ग्रुप में जुड़े हुए हैं ना वहाँ पे पहुँचाएँ, जिससे और भी लोग इस वीडियो का बेनिफिट उठा सकें। तो यहाँ पे वीडियो एंड करते हैं, मिलते हैं अगले क्लास के अंदर में। Bye bye, take care, all the best.